बिग बॉस का जो ये हफ्ता गया है ये जो वीक गया है यह काफी जाधा इंट्रस्टिंग रहा है पूरे बीक चाहे वो contestants के task के बाथ हूँ या उनके आपस के बीच के लड़ाई हो इन सब पर एक अच्छा content दिया है new challengers ने जी हाँ जो नए challengers है विकास गुपतार शिखानी नों ने एक नया content दिया है big boss के घर को इस अफ़े योगि audience ने काफी पसंद भी किया है और काफी अच्छे amount का वो content था योगि big boss लकर मसाला नहीं है तो लोग देखते नहीं है और क्या चाहिए है लड़ाईया लड़ाईया किसी ने किसी बात पर बहस तो ये सब चीज़े जो हैं ये big boss में content लाती है और के सरा से audience देखती है फिर big boss को सब की बात करें तो अब क्या बचा विकास गुपता का eviction ची हां विकास गुपता का eviction होगा और किस तरह से विकास गुपता को evict कर दिया गया है big boss के घर से क्योंकि विकास गुपता ने गुसे में अर्शी खान को धक्का दे दिया swimming pool में आपको दा देगी किस तरह से ये एक massive fight हुई थी अर्शी खान और विकास गुपता के बीच में जिसमें उन्होंने कई nasty things बोली है एक दूसरे को और जिसमें अर्शी खान ने कुछ माबाप के ओपर भी कुछ बोला है मदर के ओपर कुछ बोला है विकास गुपता के मदर के ओपर जो प्रोमे में वो जो दिखाये गया कि किस तरह से वो कहती है कि अपनी मदर की insult करता है विकास गुपता ये सब बातों पर विकास गुपता जो है बढ़क गया और अब आपको बदा दे कि वीकेंड का वार में जिसका प्रोमो सामने आया है जिसमें सल्मान खान अर्शी खान की क्लास लगाते हैं नजर आ रहे हैं जिहां अर्शी खान की क्लास लगाएंगे सल्मान खान क्योंकि सल्मान खान ने बोला है कि यहां पर ये नहीं चलेगा अर्शी खान सल्मान खान ने बोला है कि अर्शी खान ने यही बोला है कि विकास की मदर को गलत बोला है अर्शी खान ने और अगर विकास की पोजिशन पर होते तो वो भी यही करते जो धक्का दिया है सुबिंग पूल में अर्शी खान को उसका सपोर्ट किया है सलमान खान ने और वो कहते हैं अगर तुम विकास की जगा तुम मेरी कुछ नहीं बोला विकास की मदर के बारे में और वो गुस्से में होती है और किस तरह से रुबिना दिलाएक जो है वो भी अर्शी खान पर बरस पड़ती है कि उसने कई ऐसी गंदी बाते बोली हैं उनकी हस्बंड अभिनाव शुकला पर कुछ ऐसी गलत बाते बोली हैं जिस किसी को disrespectful नहीं बोल सकते आप किसी के mother father पर नहीं जा सकते और ये तक बोल दिया है कि आप free हैं अगर आपको जाना है तो आप इस घर से जा सकती हैं वही अर्शी खान उसके बाद बोलती है कि वो इस यो को शोड़ना चाहती है और किस तरह से वो दरवाजे के पास चली जात हैं और सल्मान खान जोगी अपनी parting line में होते हैं जो बोलते रहते हैं कि nobody has a right to go on someone's father or mother so यह अब आने वाला है और इसमें देखते हैं कि क्या अर्शी खान का घर से अर्शी खान भी निकल जायेगी , क्या अर्शी खान को भी उनकी इस disrespectful वानी जो बात होती है उसके चलते उन्हें घर से बाहर निकाल दिया जाएगा यह देखना बाकी आप क्या करेंगे हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अपडेट के लिए